Hello everyone, welcome to Challenger Classes. My name is Udit Gupta. Class 9 10th की मैथ्स और साइंस के लिए और 11 ट्वेल्थ की मैथ्स और फिजिक्स के लिए हमारे चैनल में जुड़े। आगे हम और भी सब्जेक्ट्स को ऐड करेंगे। फिलहाल कंप्लीट सिलेबस जो है आपको वो मैथ्स और साइंस का मिल जाएगा नाइन्थ एंड टेंथ का हमारे चैनल पर। तो हम लोग का ये जो लेक्चर है आज का, ये CURRENT ELECTRICITY पर ही बेस्ड है। I think ये हमारा पांचवा लेक्चर है। इसके पहले वाले लेक्चर में हमने जो है हमने डिस्कस किया था कि कॉम्बिनेशन क्या होता है RESISTORS का, कि RESISTORS का जो कॉम्बिनेशन है वो दो तरीके का होता है, series combination and parallel combination. और सीरीज कॉम्बिनेशन में जो टोटल resistance है उसको फाइंड आउट कैसे करते हैं सीरीज में, सीरीज जब सीरीज कॉम्बिनेशन होता है तो करंट और वोल्टेज कैसे बिहेव करते हैं, ये सब हमने डिस्कस किया था। आज का ये जो चैप्टर है, ये जो लेक्चर है, इस लेक्चर में हम लोग जो है हम सारे जो भी NCERT में प्रॉब्लम्स हैं, जो भी एग्जाम्पल्स में एग्जाम्पल्स हैं या जो एक्सरसाइज क्वेश्चंस में जो भी प्रॉब्लम है सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन पर, उसको हम लोग आज डिस्कस करेंगे। आपका होमवर्क ये रहेगा कि NCERT में इंटेक्स्ट क्वेश्चंस भी होते हैं, तो इंटेक्स्ट क्वेश्चंस जो होंगे आपके इस टॉपिक पर बेस्ड, उसको आप सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? A battery of 9 volt is connected in series with a resistor with resistors of 0.2 ohm, 0.3 ohm, 0.4 ohm, 0.5 ohm and 12 ohm. मतलब हमारा एक, एक सर्किट है जिसमें ये सारे resistance सीरीज में लगे हुए हैं। कितनी वोल्ट बैटरी के साथ? 9 वोल्ट की बैटरी के साथ। How much current would through, would, would flow through the 12 ohm resistor? तो 12 ओम रेजिस्टर से कितना करंट फ्लो करेगा हमें ये पता करना है। तो अगर हम इसके लिए एक बेसिक सी सर्किट बनाएं, अगर हम इसके लिए एक बेसिक सी सर्किट बनाएं तो हमारे जो भी resistance लगे हैं उनको हम सीरीज में लगाते हैं ऐसे, एक दो तीन चार पाँच पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पांच रजिस्टर हैं ये। और कितने वोल्ट बैटरी से लगाया गया है? 9 वोल्ट की बैटरी से हमने इसको कनेक्ट किया है, 9 वोल्ट की बैटरी से। 0.2 ओम का है, 0.3 ओम है, 0.4 ओम है, 0.5 ओम है और 12 ओम है, ठीक है। तो हमें बताना है कि 12 ओम से कितना जो है, 12 ओम का जो रजिस्टर है, इस रजिस्टर से कितना करंट फ्लो करेगा। अब कुछ बच्चे क्या करेंगे यहां पर, वो कहेंगे कि सर बैटरी 9 वोल्ट की लगी है, resistance 12 ओम का है, तो जो करंट होगा वो कैसे निकालेंगे? हम निकालेंगे V is equals to I R से। हम क्या करेंगे, V को 9 वोल्ट रखेंगे, करंट निकालना है और resistance हमारा 12 है, 12 ओम है, तो जो हमारा करंट आएगा वो आएगा 9 by twelve, that means three by four ampere.
कुछ बच्चे कहेंगे सर ये हमारा हो गया, क्या ये सही है, क्या ये सही सॉल्यूशन है? हमने क्या किया, हमें वोल्टेज पता थी 9 वोल्ट से कनेक्ट है हमारा, और हमें रेजिस्टेंस पता था, और हमने डायरेक्ट फॉर्मूला लगाया V is equals to I, और हमने अपना करंट निकाल दिया। क्या ये सही है? नहीं, ये सही नहीं है, क्योंकि सीरीज में अगर आप देखोगे तो सीरीज में जो बैटरी से करंट निकलता है, जो सर्किट का करंट होता है, वही सर्किट का करंट सब RESISTORS में जाएगा, वही सर्किट का करंट सारे RESISTORS में जाएगा। तो जो बैटरी से निकलने वाला करंट है वही 0.2 ओम में भी जाएगा, 0.3 ओम में भी जाएगा, 0.4 में भी जाएगा, 0.5 में जाएगा, इवन 12 ओम में भी वही सेम करंट जाएगा। और हमें यह पता है कि बैटरी से निकलने वाला जो करंट होता है वो टोटल रेजिस्टेंस पर डिपेंड करता है। बैटरी से निकलने वाला जो करंट होता है, जो नेट करंट है बैटरी से निकलने वाला, वो सभी रेजिस्टेंस पर डिपेंड करेगा, सिर्फ 12 ओम पर डिपेंड नहीं करेगा। तो अगर हम इस अकॉर्डिंग सोचे, अगर हम इस अकॉर्डिंग सोचे तो हमारा टोटल रेजिस्टेंस कितना है, हमारा टोटल रेजिस्टेंस कितना है सीरीज का, तो सारे रेजिस्टेंस का आप सम कर दीजिए, कितना आ रहा है, point two, point three, point five, point five, point five, one, one point four, तो वन पॉइंट फोर और ट्वेल्व, थर्टीन पॉइंट फोर। टोटल रेजिस्टेंस हमारा कितना है सीरीज में, 13.4 ओम है। कितना है, 13.2 में 0.3 जोड़ा 0.5 आया, 0.5 में 0.4 जोड़ा 0.9 आया, 0.9 में 0.5 जोड़ा 1.4 आया, 1.4 को 12 में जोड़ा तो 13.4 आ गया। ठीक है, अब टोटल रेजिस्टेंस हमारा ये आया। तो जो टोटल करंट होता है, जो सर्किट से, जो बैटरी से निकलने वाला टोटल करंट है, वो टोटल रेजिस्टेंस पर डिपेंड करता है। तो बैटरी 9 वोल्ट की है, टोटल रेजिस्टेंस 3.4 ओम हो गया, तो करंट कितना आ जाएगा, सॉल्व करते हैं इसको। जब आप इसको सॉल्व करेंगे, किसी से कट रहा है ये, किसी टेबल में जा रहा है ये, बताइए किसी टेबल में जाएगा ये? तो यहां पर कैसे सॉल्व करेंगे, पहले आपको यहां से पॉइंट हटाना पड़ेगा। पॉइंट हटाने के लिए आप ऊपर जीरो आपको एक बढ़ाना पड़ेगा। 90 अपॉन 134 आ रहा है, 90 अपॉन 134 ओम आ रहा है। तो अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, इसको डिवाइड करते हैं, ठीक है, करते हैं डिवाइड, नॉर्मल डिवीजन लगाते हैं, ठीक है। पॉइंट लगाएंगे तो जीरो बढ़ जाएगा, पॉइंट लगाए जीरो बढ़ गया, तो ये जाएगा लगभग 6 टाइम्स जाएगा। देखते हैं 6 टाइम करके, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, टू कैरी, सिक्स ज़ा एटीन, नाइनटीन ट्वेंटी, टू कैरी, सिक्स वन ज़ा सिक्स सेवन एट, एट हंड्रेड फोर, हाँ जी 6 टाइम जाएगा ये।
नाइन्टी सिक्स बचेगा, जीरो लगाएंगे सेवन टाइम जाएगा, अभी सेवन टाइम जाते हैं, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, टू कैरी, सेवन थ्री ज़ा twenty one, twenty four, twenty three, two carry, seven one seven, eight nine, nine thirty eight, twenty two. ज्यादा नहीं जाना, दो डेसिमल प्लेस जाना है। तो कितना आ गया वैल्यू हमारे पास, हमारे पास आ गया पॉइंट सिक्स सेवन एम्पियर। तो ये जो करंट है, ये जो करंट है, ये करंट आपका किससे फ्लो कर रहा है, सर्किट, ये करंट आपका बैटरी से निकल रहा है, आपका यही करंट बैटरी से निकल रहा है पॉइंट सिक्स सेवन एम्पियर का। और ये करंट जो है ये पॉइंट टू में भी जाएगा, पॉइंट थ्री में भी जाएगा, पॉइंट फोर में भी जाएगा, पॉइंट फाइव में भी जाएगा और ट्वेल्व ओम में जाएगा। तो अब आपका सही आंसर क्या है, point six seven, point six seven ampere आपका जो करंट है वो आपका ट्वेल्व ओम में से जाएगा। इवन सभी रेजिस्टेंस में से सेम करंट जाएगा। इस सॉल्यूशन को समझ लिया हो तो नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है, नोट कर लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, पॉज करके लिख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जो सुटेबल हो आपके लिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये वाला डिस्कस हो गया था, हाँ ये वाला कर लिया। In the circuit diagram suppose the resistance resistors R1, R2 and R3 have the values 5 ohm, 10 ohm and 30 ohm. यहां पर देखिए जो रजिस्टर दिया हुआ है, यहां पर यहां जो रजिस्टर दिया हुआ है R1 कितना बोल रहा है, 5 ओम, R1 जो है वो 5 ओम है, R2 कितना है आपका 10 ओम है, R3 कितना है आपका 30 ओम है, ठीक है। और बोल रहा है ये तीनों रेजिस्टेंस जो है कैसे लगे हैं, किस कितने वोल्ट बैटरी के साथ लगे हैं, 12 वोल्ट की बैटरी के साथ लगे। कितने वोल्ट की बैटरी के साथ कनेक्टेड है, 12 वोल्ट की बैटरी के साथ कनेक्टेड। आपको क्या कैलकुलेट करना है, the current through each resistor, her resistor में कितना करंट जाएगा, the total current in the circuit, circuit में टोटल करंट कितना है ये पता करना है, the total circuit resistance, circuit का टोटल रेजिस्टेंस क्या है ये भी पता करना है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो जो बैटरी से निकलने वाला करंट है वो यहां आकर के मान लेते हैं ये I करंट है, तो यहां आकर के डिवाइड होगा, इसमें जाएगा मान लेते हैं I one, इसमें जान लेते जान लेते हैं मतलब मान लेते हैं कि इसमें आई टू जाएगा और इसमें मान लेते हैं I three current जाएगा। देखिए वोल्ट मीटर में बहुत थोड़ा सा करंट जाता है, इसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे अपने कॉन्सेप्ट में। तो वोल्ट मीटर में जो करंट जाएगा उसको हम डिस्कस, उसको हम ना के बराबर मानेंगे, नेग्लिजिबल करंट जा रहा है। तो जो भी करंट आया वो I one are one में गया, आई टू are to में गया और I three कहाँ गया, आर थ्री में गया, ठीक है। तो यहाँ करंट डिवाइड हो रहा है। तो और यहां पर देखो जो तीनों रजिस्टर हैं वो बैटरी के साथ कैसे लगे हैं, पैरेलल में लगे हैं। बैटरी के साथ कैसे लगे हैं, पैरेलल में। तो पैरेलल का कॉन्सेप्ट क्या है, पैरेलल का कॉन्सेप्ट ये है कि जो भी रेजिस्टेंस होते हैं उसमें जो भी वोल्टेज होती है सेम होती है। अब क्योंकि डायरेक्ट बैटरी से जुड़े हैं, ये तीनों पैरेलल कॉम्बिनेशन किससे जुड़े जुड़े हैं, डायरेक्ट बैटरी से जुड़े हैं, तो डायरेक्ट बैटरी से जुड़े होने की वजह से सबको उतनी ही वोल्टेज मिलेगी जो बैटरी की होगी, सबको 12-12 वोल्ट मिलेगी। सबको कितनी वोल्टेज मिलेगी, 12-12 वोल्ट मिलेगी। तो अगर हम टोटल करंट निकालना चाहते हैं सर्किट का, अच्छा करंट थ्रू ईच रजिस्टर पहला पार्ट करते हैं। पहला पार्ट है करंट थ्रू ईच रजिस्टर। तो V is equals to I one R one होगा। देखो वोल्टेज तो उसको भी 12 वोल्ट मिलेगा, R1 को भी, R2 को भी 12 वोल्ट मिलेगा, R3 को भी 12 वोल्ट मिलेगा, क्योंकि बैटरी से ये डायरेक्ट कनेक्टेड है, या कह सकते हैं कि इनका पैरेलल कॉम्बिनेशन है बैटरी से, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, V कितना वोल्टेज है बैटरी की, 12 है, करंट निकालना है I1, R1 कितना दे रखा है, 5 ओम, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, 12 by five is equals to I one, twelve by five कितना हो गया, 2.4 एम्पियर। यानी कि कितना करंट जाएगा, कितना करंट जाएगा आपका R1 में, 5 ओम को कितना करंट मिलेगा, 2.4 एम्पियर। अच्छा I2 क्या होगा, तो I2 मतलब रेजिस्टेंस R2 को जो करंट मिल रहा है वो I2 है, तो R2 को भी 12 वोल्ट ही मिलने वाला है क्योंकि वो भी पैरेलल कनेक्टेड है बैटरी से। तो यहां पर हो जाएगा 12 is equals to I two into R two कितना है, 10 ओम है, तो कितना आ जाएगा, 1.2 एम्पियर आ जाएगा I2। अच्छा I3 कितना होगा, तो I3 को भी V वोल्ट ही मिलने वाला है, बैटरी का ही वोल्ट मिलने वाला है, R3 को भी V वोल्ट ही मिल रहा है। R3 कितना है, R3 30 ओम है, 30 ओम है, 12 बाई थर्टी, ट्वेल्व बाई थर्टी को अगर हम सॉल्व करें तो 6 से डिवाइड करें, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स फाइव थर्टी, टू बाई फाइव यानी पॉइंट फोर एम्पियर I three होगा। ये पहला पार्ट हो गया। जो R1 को करंट मिल रहा है वो 2.4 एम्पियर है, जो R2 को करंट मिल रहा है वो 1.2 एम्पियर, और जो R3 को करंट मिल रहा है वो 0.4 एम्पियर है। अच्छा आप एक चीज नोटिस कर सकते हो, यहां रेजिस्टेंस की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ रही है करंट वैसे वैसे घट रहा है। तो जो अगर पैरेलल में, अगर आपका रेजिस्टेंस पैरेलल में कनेक्टेड है तो जितना कम वैल्यू का रेजिस्टेंस होगा वो उतना ज्यादा करंट ड्रॉ करेगा, यानी करंट इजीएस्ट पाथ के थ्रू ट्रेवल करता है। देखिए यहां पर करंट के पास तीन रास्ते थे, ऊपर जा सकता था, इधर भी जा सकता था, इधर, तो मैक्सिमम करंट वहां से जाएगा जहां का रेजिस्टेंस कम होगा। 5 ओम सबसे कम वैल्यू का रेजिस्टेंस है, इससे मैक्सिमम करंट जाएगा। आ रही बात समझ में? ये 5 ओम से ज्यादा का रेजिस्टेंस था तो इसमें थोड़ा ज्यादा, थोड़ा और कम करंट हो जाएगा, और ये सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस था तो इसमें और कम करंट जाएगा। यानी वोल्ट मीटर में अगर करंट नहीं जा रहा तो आप गेस कर सकते हो इसका मतलब क्या है, यानी वोल्ट मीटर का जो रेजिस्टेंस है वो बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा, जिस वजह से इसमें से ना के बराबर करंट जा रहा है, नहीं तो करंट इसमें भी जाना चाहिए था। चलिए ये पहला पार्ट हो गया। दूसरे पार्ट की बात करते हैं, टोटल करंट। तो भैया टोटल, ये जो टोटल करंट आई है ये I one, I to और I three तो है। अगर जो टोटल करंट आई है वही तो डिवाइड हो रहा है I one, I to और I three में, तो यानी I one, I to और I three को अगर मैं ऐड कर दूंगा तो मेरे को टोटल करंट मेरा मिल जाएगा। तो टोटल करंट क्या आएगा, 2.4 प्लस 1.2 प्लस 0.4, कितना आ जाएगा, 4 एम्पियर। टोटल करंट 4 एम्पियर आ गया। ऐड करिए आप सबको, 4 2 6 6 4 10, 10 यानी पॉइंट में था तो 1 हो गया, तो 1 कैरी चला गया, तो 2 और 1 3, 3 1 4। आप कर लेना, ऐड कर लेना, अरे करके दिखाई देता हूं। 2.4, 1.2, 0.4, 4 2 6, 6 4 10, 10 का 0 गया 1, तो 1 गया ना, तो पॉइंट लगाओ, 2 1 3 3 1 4, 4 एम्पियर आ गया, ठीक है, 4 एम्पियर आ गया। अब लास्ट पार्ट क्या है, the total circuit resistance, circuit का टोटल resistance क्या है। तो सबसे आप देखो कॉन्सेप्ट क्लियर है ना तो आप डायरेक्ट कर लोगे, कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है तो फंसे रह जाओगे। कॉन्सेप्ट क्या कहता है टोटल resistance का, कि सर्किट का जो टोटल करंट आई है वो टोटल resistance पर डिपेंड करेगा। सर्किट का जो टोटल resistance है, जो सर्किट का टोटल करंट है जो कि 4 एम्पियर है, वो टोटल resistance पर डिपेंड करेगा। तो यहां से अगर आप कॉन्सेप्ट लगाते हो, अगर आप यहां से कॉन्सेप्ट लगाते हो, आप यहां से कॉन्सेप्ट लगाते हो V is equals to I R वाला, तो जो टोटल करंट आई है वो टोटल resistance आरपी पर डिपेंड करेगा। वो एक, ये आई जो है वो सिर्फ एक resistance पर डिपेंड नहीं करेगा, सारे resistance के कॉम्बिनेशन पर करेगा, टोटल resistance पर डिपेंड करेगा। तो यहां से टोटल resistance निकालने के लिए हम डायरेक्ट ये फॉर्मूला यूज करेंगे। तो यहां से वोल्टेज कितनी है बैटरी की, 12 है, टोटल करंट 4 है, तो आरपी कितना हो जाएगा, आरपी कितना हो जाएगा 12 बाई चार is equals to RP, 3 ohm is equals to RP. मतलब तो नेट resistance जो होगा सर्किट का वो 3 ओम है, टोटल resistance क्या है 3 ओम है। इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, दूसरे तरीके से भी करके दिखाता हूं। इसको इरेज कर दूं, पहले लिख लो इसको, लिख लो इसको, लिख लिया। चलिए देखिए यहां पर पैरेलल में टोटल resistance निकालने का फॉर्मूला क्या था, 1 upon R P is equals to 1 upon R one plus 1 upon R two plus 1 upon R three. 1 upon five, R one five है, आर टू टेन है, आर थ्री क्या है 30 है, ठीक है। एलसीएम लोगे तो कितना आएगा, 30 आएगा, 30 आ गया। तो एलसीएम लेंगे तो यहाँ आ जाएगा 6, यहाँ आ जाएगा कितना 3, यहाँ आ जाएगा कितना 1, तो कितना आ जाए टेन बाई थर्टी, यानी कि वन बाई थ्री। तो जो वन अपॉन आर पी है वो वन बाई थ्री आ रहा है, वन अपॉन आर पी क्या आ रहा है वन बाई थ्री। तो आरपी क्या होगा, रेसिप्रोकल कर लीजिए या क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा 3 ohm is equals to RP. तो यहां से आप ऐसे भी कर सकते हो, लेकिन आपको इतना करने की जरूरत नहीं थी। आपको अगर सर्किट का टोटल करंट पता है, आपको सर्किट का टोटल वोल्टेज पता है, जो वोल्टेज सर्किट को मिल रहा है, तो आप उससे सर्किट का टोटल resistance डायरेक्ट निकाल सकते हो, ठीक है। दोनों तरीके से आप कर सकते हो इसको, ठीक है। नोट डाउन कर लीजिए इसको।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है ये, पढ़िए। कोई क्वेश्चन छूट तो नहीं गया इसके पहले? हमने ये डिस्कस कर लिया, ये भी कर लिया, सॉरी, ये करते हैं। क्वेश्चन क्या है? How many 176 ohm resistors in parallel are required to carry 5 ampere on a 220 volt line. Question समझ में आया? नहीं सर, नहीं आया, पता नहीं आया होगा। How many 176 ohm resistors, कितने 176 ओम के रजिस्टर आप पैरेलल में कनेक्ट करो आपस में ताकि उनका कॉम्बिनेशन 5 एम्पियर का करंट ड्रॉ करे 220 वोल्ट की बैटरी से। अब समझ में आया? कहने का मतलब यह है, हमें नहीं पता कि रजिस्टर्स कितने, वैल्यू तो पता है कि एक की 176 ओम होनी चाहिए वैल्यू, लेकिन कितने रजिस्टर होने चाहिए जिनकी वैल्यू 176 हो और उनको हम पैरेलल में कनेक्ट कर दें तो वो 220 वोल्ट की सप्लाई से कितना करंट खींचे, 5 एम्पियर का करंट खींचे। बना के दिखा देता हूं, अभी भी नहीं समझोगे, मैं जानता हूं ना, पर बातें समझ में नहीं आती, करके दिखाओ तो कर देते हैं भैया। ये लगी 220 वोल्ट की सप्लाई, ठीक है, 220 वोल्ट की। ये लगा 176 ओम का रजिस्टर, 176 ओम का रजिस्टर पैरेलल में, और ये लगा, हमें ये बोल दिया है कि हमारी सप्लाई 220 वोल्ट की है, अब इसमें तुम 176 ओम के इतने रजिस्टर कनेक्ट कर दो पैरेलल में कि वो जो सर्किट से करंट खींचे वो 5 एम्पियर का खींचे। अभी भी समझ में नहीं आया? अब तो कह दो आ गया सर, हाँ आ गया। चलो तो यहां पर देखो, अब हमें पता है कि टोटल हमारा करंट कितना होना चाहिए, 5 एम्पियर का, जो ये 76 ओम के पैरेलल कॉम्बिनेशंस मिलकर के ड्रॉ करे बैटरी से। तो जो 5 एम्पियर का करंट है, क्या वो एक रजिस्टर खींचेगा 176 ओम का? नहीं, ये पूरा कॉम्बिनेशन खींचेगा। मतलब टोटल जो भी ओवरऑल कॉम्बिनेशन है रजिस्टर का, यानी जो नेट रेजिस्टेंस है, जो इनका ये जो पैरेलल कनेक्टेड RESISTORS हैं, इनका जो नेट रेजिस्टेंस है वो 5 एम्पियर का करंट खींच रहा है। तो हमें पता है कि नेट रेजिस्टेंस अगर आपको निकालना है सर्किट्स का, अगर नेट रेजिस्टेंस निकालना है तो बैटरी से निकलने वाला जो टोटल करंट है, बैटरी से निकलने वाला जो टोटल करंट है और बैटरी की जो टोटल वोल्ट है, वोल्टेज है, आप उससे टोटल रेजिस्टेंस निकाल सकते हो सर्किट का। ठीक है, total voltage is equal to total current of the circuit into total resistance of the circuit, यही होता है फॉर्मूला। तो यहां पर वोल्टेज कितनी है, 220 है, करंट कितना है आपका, 5 एम्पियर है, रेजिस्टेंस कितना है निकालते हैं, तो देखिए यहां पर डिवाइड करते हैं, 44 ओम आ रहा है। तो यानी जो 176, 176, 176 का ओवरऑल नेट कॉम्बिनेशन है वो 44 ओम होना चाहिए। ये हमने यहां से निकाल लिया, कितना होना चाहिए, 44 ओम होना चाहिए, ये हमने यहां से निकाल लिया। अब यहां पर समझने वाली बात यह है कि जो पैरेलल में जो नेट कॉम्बिनेशन होता है वो कैसे होता है, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus dot dot dot. तो यहां पर हमें पता है कि वन अपॉन आर पी जो होगा, हमें नहीं पता कि कितने रेजिस्टेंस है, R one plus R two plus, अच्छा R, R one R two लिखने की जरूरत नहीं है, देखिए सभी सेम है ना, हमें नहीं पता one upon R plus one upon R plus one upon R कितने टाइम्स एन टाइम्स करना है, हमें नहीं पता कितना है। मान लेते हैं एन रेजिस्टेंस है, तो अगर वन सेवेंटी सिक्स को वन सेवेंटी सिक्स ओम के एन रेजिस्टेंस लगे हैं पैरेलल में, तो one upon seventy six plus one upon seventy six plus one upon seventy six कब तक करोगे, एन टाइम्स करोगे। कब तक करोगे, एन टाइम्स करोगे। तो यहां पर देखो अगर आप, तो यहां से क्या आएगा, आरपी कितना होना चाहिए, 44 होना चाहिए, one upon seventy six plus one upon seventy six कब तक, एन टाइम्स करोगे। तो जब तुम एलसीएम लोगे, जब तुम एलसीएम लोगे तो कितना एलसीएम आएगा, सब में वन अपॉन सेवेंटी सिक्स है, कब तक करोगे, one plus one plus one कब तक, एन टाइम्स करोगे। अब देखो मेरी बात ध्यान से समझो, two plus two plus two ten times करके देखो ट्वेंटी आएगा, टू इंटू टेन करो ट्वेंटी आएगा। तो या one plus one plus one N times लिख लूं मैं, या वन इंटू एन लिख दूं, बात सेम है। तो यहां पर देखिए, तो ये क्या हो जाएगा, one by forty four is equals to one into N, one into N क्या मिलेगा, एन मिलेगा। अब क्या करेंगे, क्रॉस मल्टी, ये वन सेवेंटी सिक्स इधर डिवाइड हो रहा है तो इधर आकर के क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा वन से, तो वन इंटू वन सेवेंटी सिक्स हो जाएगा ये। तो अब आप इसको सॉल्व करेंगे, जब, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो मेरे ख्याल से ये जो है सिक्स टाइम्स जाना चाहिए, सिक्स टाइम्स, सिक्स टाइम्स ही जाएगा, यानी एन क्या आ गया, सिक्स आ गया। मतलब one by R plus one by R six time करना था, यानी one upon seventy six plus one upon seventy six plus one upon seventy six, six time करना था। अगर आपको six time one upon seventy six करना था, यानी टोटल कितने रेजिस्टेंस लगे थे पैरेलल में, छह लगे थे। कितने लगे थे, छह। यानी छह वन सेवेंटी सिक्स ओम के रजिस्टर अगर आप आपस में पैरेलल में लगा देते हो 220 वोल्ट की सप्लाई से, तो जो करंट वो ड्रॉ करेंगे कितना करेंगे, पांच एम्पियर का करेंगे। नोट डाउन कर, नोट कर लीजिए इसे, नोट कर लीजिए इसे।
देखिए अगर कोई न्यूमेरिकल समझ में नहीं आ रहा है मेरे बताने पर भी, आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में लिखिए कि सर देखिए यहाँ पर यहाँ डाउट है, ये न्यूमेरिकल बिल्कुल नहीं समझ में आया, मैं उसको दोबारा से लेक्चर में करूंगा डिस्कस। जब मैं नेक्स्ट लेक्चर बनाऊंगा तो सबसे पहले उसी न्यूमेरिकल को डिस्कस करूंगा जो आपको समझ में नहीं आया था। तो जो समझ में आ रहा है अच्छी बात है, जो नहीं आ रहा उसके लिए हताश नहीं होना, परेशान नहीं होना, उसको मैं नेक्स्ट लेक्चर में जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा उसमें मैं सबसे पहले उसी को डिस्कस करूंगा। लेकिन इसके लिए आपको हमारी वीडियोस के साथ जुड़ना पड़ेगा लगातार, ऐसे नहीं कि एक वीडियो देख रहे हैं फिर तीन नहीं देख रहे, तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा और आप डाउट भी मेरे से नहीं पूछ पाओगे। ये सिक्स आना चाहिए क्या? एक बार करके देखते हैं, सिक्स आना चाहिए क्या? डिवाइड कर लेते हैं एक बार संतुष्टि के लिए। वन सेवेंटी सिक्स है ना, एक second, forty four into six, six four से ट्वेंटी फोर, अरे तो सिक्स है लास्ट में, नहीं नहीं आएगा, सिक्स टाइम नहीं आएगा, six twenty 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 six, नहीं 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 सिक्स टाइम्स नहीं जाएगा, तो यानी फोर टाइम्स जाएगा फिर ये करके देखते हैं, फोर फोर जो सिक्सटीन, फोर फोर सिक्स, हाँ जी सिक्स टाइम्स नहीं है ये, फोर टाइम्स है, ठीक है। इसको सही कर लेना, करेक्ट कर लेना, बस यहाँ पर थोड़ा सा डिवाइड में थोड़ा सा दिक्कत हो गई, फोर टाइम्स होगा ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पर ध्यान दो, मैंने सोचा फोर्टी फोर सिक्स वन सेवेंटी सिक्स होगा, नहीं मैंने गेस किया था फोर्टी फोर फोर जा वन सेवेंटी सिक्स होगा। अभी फिर मैं सो, क्योंकि मैं सोच रहा था सिक्स फोर से ट्वेंटी फोर हो रहा है तो लास्ट में फोर होना चाहिए था वन डिजिट पर, लेकिन यहाँ सिक्स था इसीलिए कंफ्यूजन क्रिएट हुई थी। चलो ठीक है, अब ये सही है, सब कुछ मेथड सही है, सारा तरीका सही है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन सब NCERT का है भाई, कुछ भी अलग से नहीं, कुछ भी बाहर से क्वेश्चन नहीं। देखिए मैं आपको पहले ही बता दूं, दो चैप्टर हैं, पहला चैप्टर इलेक्ट्रिसिटी, दूसरा magnetic effect of electric current. इन दोनों चैप्टर्स के इन टेक्स्ट, एक्सरसाइज और एग्जांपल करके जाना, करके जाना, क्योंकि NCERT भले ही बाकी चैप्टर्स के लिए बहुत ट्रिकी क्वेश्चंस बनाए, कॉन्सेप्ट्स को घुमा के पूछे, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिक इफेक्ट वाले चैप्टर के एग्जांपल, इन टेक्स्ट और एक्सरसाइज डायरेक्ट पूछे जाते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं बने बनाए, ठीक है। तो आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए, आपको पूरा सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक्सरसाइज और एग्जांपल तो मैं करा ही रहा हूं, आप इंटेक्स करो, नहीं समझ में आता है बोलो सर इंटेक्स का ये वाला क्वेश्चन बताओ, इस पेज नंबर का इंटेक्स का वाला क्वेश्चन मेरे को नहीं आया, मैंने किया था, तो कमेंट में लिख दो सर, तो फिर मैं आपको वो भी करके दिखा दूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन आपको मेहनत करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं कि सब बना बनाए मिल जाएगा।
क्वेश्चन क्या है यहां पर, R1 is equals to 10 ohm, R2 is equals to 40 ohm, R3 is equals to 30 ohm and R4 equals to 20 ohm, R5 is equals to 60 ohm। सारे रेजिस्टेंस की वैल्यू है भाई, लिख लेते हैं। R1 कितना बोल रहा है भाई, 10 ओम बोल रहा है, लिखते हैं। R2 कितना है हमारा, R2 हमारा 40 ओम है, ठीक है। R3 कितना हमारा, 30 ओम है। R4 कितना हमारा, 20 ओम है। R5 कितना हमारा, 60 ओम है, ठीक है। और ये 12 वोल्ट की बैटरी से कनेक्टेड है। कितने वोल्ट की बैटरी से कनेक्टेड है, 12 वोल्ट की बैटरी से कनेक्टेड है। Calculate the total resistance in the circuit, total current flowing through the circuit. हमें टोटल रेजिस्टेंस निकालना है सर्किट का और टोटल करंट निकालना है सर्किट का। तो यहां पर कैसे करेंगे टोटल, <coughs> देखो टोटल करंट निकाल, टोटल रेजिस्टेंस निकालते हैं सबसे पहले। तो क्या करेंगे, टोटल रेजिस्टेंस निकालने का तरीका बता रहा हूं। आप बैटरी से ना करंट देख लो, करंट जो निकल रहा है, ये करंट आई आया यहां पर, यहां पर करंट आई आया। अब ये करंट जाके इन दोनों में डिवाइड हो जाएगा, इसमें चला जाएगा मान लेते हैं I one, इसमें चला जाएगा I one I to. तो जिन रेजिस्टेंस के बीच में करंट डिवाइड होता है वो रेजिस्टेंस आपस में पैरेलल कनेक्शन में होते हैं। कैसे होते हैं, पैरेलल कनेक्शन में होते हैं। तो ये दोनों रेजिस्टेंस पैरेलल कॉम्बिनेशन में है, I one are one के थ्रू जाएगा, आई टू are to के थ्रू जाएगा, और इधर आकर के क्या होगा, I one और आई टू वापस से मिलेंगे, और मिलने के बाद वापस से करंट I बन जाएगा, और वो I current वापस से यहाँ पर आएगा, और यहाँ पर आने के बाद I current फिर से डिवाइड हो जाएगा इन तीनों में। इसमें चला जाएगा I three, इसमें चला जाएगा आई फोर और इसमें चला जाएगा आई फाइव। तो यहां पर क्या हो रहा है, करंट इन तीनों में डिवाइड हो रहा है, तो इन तीनों में डिवाइड हो रहा है, तो ये तीनों आपस में पैरेलल में, तो ये तीनों आपस में पैरेलल में, और यहां से फिर I three, I three R three से पास होगा, आई फोर आर फोर से पास होगा, और आई फाइव आर फाइव से पास होगा, और वापस यहाँ पर I current मिल करके I current बनाएगा, और वो I current वापस से बैटरी में जाएगा। तो यहाँ दो बार करंट डिवाइड हो रहा है, तो जहां जहां डिवाइड हो रहा है उसको पैरेलल कनेक्शन उसका सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम वहां का पहले R one R P one बोलता हूं इसको मैं, आर पी वन क्या होगा, one upon R one plus one upon R two, उन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन मैं सॉल्व कर रहा हूं। तो क्या आएगा, <coughs> सॉरी टेन ओम और फोर्टी ओम है, एलसीएम लिया तो फोर आया, फोर्टी आया, not four, four plus one, ठीक है, five by forty, that means one by eight. तो one upon R P one कितना आया, one upon R P one आपका वन बाई एट आया, तो आर पी वन कितना हो जाएगा, आर पी वन हो जाएगा एट ओम। मतलब कि इन दोनों का टोटल कॉम्बिनेशन जो है वो आठ ओम का है। अब ये नीचे वाले जो तीन है आपस में पैरेलल, उनको सॉल्व करते हैं।
One upon R three plus one upon R four plus one upon R five. तो क्या आएगा, one upon thirty plus one upon twenty है ना, हाँ जी twenty plus one upon sixty. LCM लोगे तो सिक्सटी आएगा इसका। देखो अब मैं ना यहाँ पर टाइम नहीं ले सकता कि आपको एलसीएम निकालना सिखाऊं कि एलसीएम कैसे निकालते हैं, वो सब देखो बेटा बेसिक्स है, तो वो सब में अगर मैं टाइम खर्च करूंगा तो न्यूमेरिकल कभी सॉल्व ही नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर मैं थर्टी, ट्वेंटी और सिक्सटी का एलसीएम लूंगा तो मेरे को सिक्सटी मिलेगा, तो यहाँ आ जाएगा three, sorry two plus three plus one, तो ये हो जाएगा सिक्स बाई सिक्सटी, यानी हो जाएगा वन बाई टेन। क्या आ जाएगा, वन बाई टेन। तो यानी हमारा जो one upon R P two आया वो आया वन बाई टेन। तो आर पी टू कितना हो जाएगा, रेसिप्रोकल कर दीजिए या क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, टेन ओम आएगा। तो देखिए नेट resistance जो आर वन और are to का है वो एट ओम है, और नेट resistance जो आर थ्री, are four और आर फाइव का है वो टेन ओम है। तो मैं सर्किट को अगर बनाऊं, अगर मैं मान लेते हैं इन resistance की जगह इनका नेट resistance लिख दूं, इनका नेट resistance लिख दूं तो क्या आएगा इनका नेट resistance. मैं यहां बना रहा हूं सर्किट, मान लेते हैं यहाँ बारह वोल्ट की बैटरी लगी है, ठीक है। यहां मैंने आर वन और आर are to की जगह इनका नेट resistance आर पी वन लगा रहा हूं जो कि आठ ओम का है। ये लग गया मीटर जैसे लगा हुआ है, और यहां लग गया हमारा आर थ्री और आर फोर और आर फाइव का नेट resistance टेन ओम का। देखो क्या होता है ना, चाहे तो आप इनको पैरेलल में लगा लो, चाहे आप एक टेन ओम का resistance लगा लो, काम दोनों सेम करेंगे, ठीक है। तो अब आप यहां पर ध्यान से देखो, क्या ये दोनों कॉम्बिनेशन जो है, ये एट ओम जो है और ये जो टेन ओम है, क्या ये सीरीज में नहीं है? क्यों सीरीज में है? क्योंकि इनमें से सेम जो I current है वही एट ओम में भी जा रहा है और जो I current है वो टेन ओम में भी जा रहा है, तो ये सीरीज में है। तो नेट resistance क्या हो गया, नेट resistance क्या हो गया, नेट resistance हो गया R P one plus R P two, that means eight plus ten, तो कितना आ गया, एटीन ओम आ गया। तो नेट resistance कितना आ गया हमारा, एटीन ओम आ गया। कितना आ गया, एटीन ओम आ गया। चलिए सॉल्व कर लीजिए इसको, लिख लीजिए इसको। अगला पार्ट करते हैं। अगला पार्ट बहुत छोटा सा है, यहां पर स्पेस है ना, यहीं कर देता हूं मैं। आपसे पूछ रहा है total current flowing through circuit. जो टोटल करंट होता है वो हमेशा टोटल resistance पर डिपेंड करता है। टोटल करंट जो होता है सर्किट का वो हमेशा टोटल resistance पर डिपेंड करता है। तो V is equals to I R अगर आप लगाते हो तो V कितना है, बारह वोल्ट है, करंट आपको टोटल निकालना और टोटल resistance अभी आपने अट्ठारह ओम निकाला, तो बारह अपॉन अट्ठारह इज इक्वल्स टू आई, तो ट्वेल्व बाई थ्री मतलब ट्वेल्व बाई एटीन क्या हो जाएगा, टू बाई थ्री, सिक्स से अगर कट करते हैं तो टू बाई थ्री एम्पियर, या टू बाई थ्री को और सिंप्लीफाई करोगे तो zero point six six seven ampere आपका करंट आएगा, ठीक है, सॉरी हाँ ठीक है, zero point six six ampere, six six seven ampere, ये आपका टोटल करंट आ जाएगा सर्किट का, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया।
लिख लीजिए इसको, लिख लीजिए, दोबारा खुद से सॉल्व करिएगा। डाउट आए तो कमेंट बिल्कुल, कमेंट बॉक्स बिल्कुल आपके लिए खुला हुआ है, कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करिए, सर ये स्टेप समझ में नहीं आया या ये न्यूमेरिकल समझ में नहीं आया। और भी NUMERICALS डिस्कस करेंगे, बहुत सारे NUMERICALS। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा एक बार फिर से, मैं हट गया, या पॉज कर लीजिएगा यहाँ पर और लिख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन, ये भी NCERT का है। Show how would you connect three resistors each of resistance 6 ohm so that the combination has the resistance of 9 ohm and 14 ohm. Question क्या कहना चाह रहा है यहाँ पर, हमारे पास तीन छह ओम के रेजिस्टेंस हैं। कितने? तीन छह ओम के रेजिस्टेंस है। ये भी 6 ओम का, एक और 6 ओम का और एक और 6 ओम का। तीन छह ओम के रजिस्टर है हमारे पास। हमसे क्या बोल रहा है कि आप इनको ऐसा कंबाइन करो कि जो टोटल रेजिस्टेंस आए वो 9 ओम आए और 4 ओम आए। तो 9 ओम की अगर मैं बात करता हूं, देखिए अगर हम अब यहां पर हिट एंड ट्रायल के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है तो हिट एंड ट्रायल करके सारे तरीके देखेंगे जिस तरीके से हम इन रेजिस्टेंस को जोड़ सकते हैं। तो देखिए अगर मैं यहां पर 6 ओम को तीनों को सीरीज में कनेक्ट करता हूं, एक के बाद एक के बाद एक, ठीक है, सीरीज में कनेक्ट कर दिया मैंने ऐसे 6 ओम 6 ओम 6 ओम, तो ये कितना हो जाएगा? सीरीज में क्या होता है, सारे रेजिस्टेंस ऐड हो जाते हैं। तो सीरीज में अगर आप करोगे तो 6 प्लस 6 प्लस 6 कितना हो जाएगा, ये 18 ओम आ जाएगा। क्या यहाँ हमें 9 ओम चाहिए, 4 ओम चाहिए, हमें 18 ओम थोड़ी चाहिए। यानी तीनों को आप सीरीज में कनेक्ट नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर आप तीनों रेजिस्टेंस को सीरीज में कनेक्ट नहीं कर रहे, तो ये चीज तो नहीं होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला तरीका क्या है, अब दूसरा तरीका जो हमें पता है पैरेलल में कनेक्ट करके देख लेते हैं। तीनों को पैरेलल में कनेक्ट कर देते हैं, तीनों रेजिस्टेंस को ऐसे पैरेलल में कनेक्ट कर दिया, 6 ओम 6 ओम 6 ओम। तो पैरेलल क्या होता है, 1 by six plus one by six plus one by six, तो क्या आएगा 6 1 प्लस 1 प्लस 1, पैरेलल है ना, 1 अपॉन आर, तो ये आ जाएगा 3 बाई सिक्स यानी 1 बाई टू। तो 1 बाई आर कितना आ गया, 1 बाई टू आ गया, तो आर कितना हो जाएगा, आर हो जाएगा आपका 2 ओम। तो हमें 2 ओम भी नहीं चाहिए भाई। तो यानी ना तो जो हमारी रिक्वायरमेंट है उसमें ना तो रेजिस्टेंस सीरीज में कनेक्टेड है ना तो पैरेलल में कनेक्टेड है। तब कैसे कनेक्टेड भाई, ना तो सीरीज ना तो पैरेलल। तो और भी तरीके हैं, आइए देखते हैं। इसको भी, ये भी तरीका नहीं हो सकता। तो अगला तरीका क्या है, मान लेते हैं कि दो रेजिस्टेंस आपस में सीरीज में है और इन दोनों के साथ जो तीसरा रेजिस्टेंस है वो पैरेलल में, कुछ ऐसे। देखिए कैसे, यहां पर आप ध्यान समझिएगा। मान लेते हैं ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, यहां से करंट इंटर करेगा आई, तो यहां पे डिवाइड हो जाएगा I one और यहां चला जाएगा आई टू। तो I one जो है वो इससे भी जाएगा और इससे भी पास होगा, तो मतलब ये दोनों सीरीज हो गए और इन दोनों का सीरीज इसके साथ क्या है, थर्ड वाले के साथ पैरेलल में। तो इस तरीके से हम एक बार चेक करके देखते हैं। तो ये भी 6 ओम है, ये भी 6 ओम है, ये भी 6 ओम है। तो अगर ये दोनों सीरीज में है तो इन दोनों का सीरीज कितना हो जाएगा, 6 6 12 हो जाएगा। इन दोनों का सीरीज कितना हो जाएगा, नेट 12 ओम हो जाएगा।
तो और इन दोनों का जो सीरीज का जो 12 ओम है वो 6 ओम के साथ पैरेलल में है, तो पैरेलल निकाल देते हैं यहाँ पर। तो टू ट्वेल्व वन प्लस टू, तो three by twelve, three by twelve यानी वन बाई फोर। तो यहाँ देखिए वन अपॉन आर आ गया हमारा वन बाई फोर, यानी कि आर आ गया हमारा 4 ओम। देखिए यहाँ पर ये कॉम्बिनेशन जो है ये सेकंड वाले के लिए जहाँ हमें 4 ओम चाहिए। यहाँ पर क्या है, दो 6 ओम का रेजिस्टेंस आपस में सीरीज में है और वो किसके साथ पैरेलल में हो जा रहे हैं, 6 ओम, अनदर 6 ओम के साथ। दो सीरीज में है 6 ओम के और वो उनका पूरा कॉम्बिनेशन सीरीज का एक 6 ओम के साथ पैरेलल में है। तो ये जब हम ऐसे कंबाइन करेंगे रेजिस्टेंस को तो हमारा जो नेट रेजिस्टेंस आएगा वो 4 ओम आएगा। कितना आएगा, 4 ओम आएगा। तो एक हिट एंड ट्रायल से तो एक हो गया। अच्छा दूसरा तरीका करते हैं, मान लेते हैं एक हमारा 6 ओम का रेजिस्टेंस है वो कनेक्टेड है दो 6 ओम के साथ जो आपस में पैरेलल में है, कुछ ऐसे करके देख लेते हैं, ये भी तरीका है। ये हमारा 6 ओम का है, ये हमारा 6 ओम है, ये हमारा 6 ओम है, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखिए ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी मान लेते हैं। यहाँ से जो करंट आया वो करंट इससे होते हुए इन दोनों में गया, तो इन दोनों में करंट डिवाइड हो गया, यानी ये दोनों पैरेलल में, तो इन दोनों का पैरेलल कितना आएगा, इन दोनों का अगर मैं पैरेलल निकालूं one by six plus one by six करके, तो इन दोनों का पैरेलल आएगा कितना, two by six. Two by six का मतलब क्या हो गया, वन बाई थ्री। तो वन अपॉन आर पी अगर वन बाई थ्री है तो आर पी कितना हो जाएगा, 3 ओम हो जाएगा। तो ये इन दोनों का जो पैरेलल है, इन दोनों का जो पैरेलल है वो हमें 3 ओम दे रहा है। कितना दे रहा है, 3 ओम दे रहा है, ठीक है। तो अब इन दोनों का पैरेलल 3 दे रहा है और इनके साथ एक 6 ओम सीरीज में जोड़ दिया, तो 6 और 3 कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 9 ओम। तो जो हमारा रिक्वायर्ड पहला कॉम्बिनेशन है वो ये वाला है, जहाँ पर एक 6 ओम का रेजिस्टेंस दो पैरेलल 6 ओम के साथ सीरीज में लगा हुआ है। तो ये हमारा रिक्वायर्ड कॉम्बिनेशन हो गया। ये हिट एंड ट्रायल से हमने करा, ठीक है। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, तो आपको इस तरीके से इसको अप्रोच करना पड़ेगा। इसको नोट कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, पॉज करके लिख लेना बच्चों। इसके बाद भी कितने क्वेश्चन हैं, अच्छा एक बस, उसके बाद हीटिंग इफेक्ट आ जाएगा। चलिए दो क्वेश्चन और डिस्कस करना है इस लेक्चर में हमें। तो अगला क्वेश्चन क्या है, और ये दो क्वेश्चन करते ही आपका एग्जाम्पल और एक्सरसाइज का सारा जो भी न्यूमेरिकल है COMBINATION OFRESISTORS पर वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन है, a hot plate of an electric oven connected to a 220 volt line has two resistance coil A and B. मतलब एक ओवन है, उस ओवन में दो कॉइल लगे हैं, दो का, जैसे आपको होता है ना, मान लेते हैं हीटर का ही एग्जांपल लेता है, जैसे एक हीटर होता है, आपने देखा हो घरों में हीटर होता है, उसमें ना दो रॉड लगी होती है, एक ऐसी रॉड लगी होती है और एक ऐसी रॉड लगी होती है। आप दोनों, आप चाहो तो दोनों रॉड को जलाओ एक साथ, दोनों रॉड को एक साथ जलाओ, या चाहो तो एक रॉड को बंद रखो एक रॉड को जलाओ। ये आजकल हीटर आता है ना, ठंड, ठंडियां आ गई हैं तो हाथ वगैरह सेकने के लिए, तो उसमें क्या होता है, या तो बहुत ठंड है तो दोनों, दोनों रॉड ऑन कर लो, या कम ठंड है तो एक रॉड ऑन करो एक रॉड ऑफ कर लो, ठीक है। तो वैसे ही हमारे पास एक ओवन है, एक ओवन है, उस ओवन में दो कॉइल्स लगी हैं, दो कॉइल्स हैं ए एंड बी, ठीक है। अच्छा, ये जो हीटर में जो लगा होता है ना वो भी कॉइल ही होता है, ऐसे गोल गोल सा जो लगा होता है। तो यहाँ पर जो ओवन है उसमें भी दो कॉइल्स लगी हैं ए एंड बी, दोनों कॉइल का resistance 24 ओम है, दोनों कॉइल का resistance कितना है, 24 ओम है, which may be use separately. हम चाहे तो ए और बी को अलग अलग यूज करें, चाहे ए को यूज करें चाहे बी को यूज करें, हम उनको सीरीज में भी यूज कर सकते हैं और हम उनको पैरेलल में भी यूज कर सकते हैं। तो तीनों केसेस में वो कितना करंट ड्रॉ करेंगे, तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है ये। देखिए, जब वो दोनों सेपरेटली यूज होंगे, सेपरेटली यूज होंगे तो क्या या तो ए यूज हो रहा होगा या तो बी यूज हो रहा होगा, एक, एक उसमें से कोई एक ही यूज हो रहा है। जब कोई एक यूज होगा तो आपका जो करंट होगा वो कितना होगा, तो जब कोई एक यूज होगा तो दूसरा बंद होगा। तो जब कोई एक कॉइल यूज हो रही होगी तो कितना resistance होगा उसका, एक कॉइल का resistance कितना दिया है, 24 ओम दिया है, तो यहां पर वो कितना करंट ड्रॉ करेगा, कितना करंट ड्रॉ करेगा, तो twenty two twenty upon twenty four करते हैं, 5 टाइम्स जाएगा क्या, एक बार चेक कर लेते हैं। फाइव फोर से ट्वेंटी, फाइव टू से टेन, इलेवन ट्वेल्व, नहीं ये तो एक सौ बीस ही हो रहा है। तो कितने टाइम जाएगा ये, 9 टाइम्स देखें, 8 टाइम्स देखते हैं, एट फोर से thirty two, three carry, eight to ज़ा सिक्सटीन, सेवनटीन एटीन नाइनटीन, one ninety two, इसमें 24 अगर हम और ऐड कर दिया तो 6, हाँ जी 9 टाइम्स जाते हैं, 9 टाइम्स जाएंगे तो 4 बचेगा, 4 बचा तो 1 टाइम्स जाएंगे, ठीक है। मैं कर रहा हूँ डिवाइड, माइंड में कर रहा हूँ, आप कर लेना कॉपी पे, ठीक है। 9.1 एम्पियर समथिंग आएगा। तो जब हम सेपरेटली यूज करेंगे, 1 डेसिमल प्लेस बहुत है, तो जब आप सेपरेटली यूज करोगे, चाहे आप ए यूज करो चाहे आप बी, कोई एक यूज करोगे, तो कितना करंट वो खींचेगा, वो 9.1 एम्पियर का करंट ड्रॉ करेगा। अगर दोनों को सीरीज में आपने यूज किया तो, दोनों को आपने सीरीज में यूज किया तो, तो जब आप सीरीज में यूज करोगे तो दोनों का नेट resistance कितना हो जाएगा, सीरीज में नेट resistance कितना हो जाता है, सीरीज में नेट resistance हो जाता है दोनों resistance का सम। तो जब आप दोनों को सीरीज में यूज करोगे तो ये टोटल 48 ओम हो जाएगा। और अब कितना करंट वो विड्रॉ करेगा, तो V is equals to I R लगाते हैं, तो V कितना है आपका 220 रहेगा, वोल्टेज तो वही दे रहे हो आप, लेकिन अब resistance ज्यादा हो गया क्योंकि दोनों यूज कर रहे हो और दोनों सीरीज में यूज कर रहे हो, तो 220 अपॉन 48 हो गया ये, तो ये लगभग 4.6 समथिंग आएगा, नहीं 48, 5 टाइम्स आएंगे, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, हम्म, करते हैं डिवाइड कर ही लेते हैं, फोर टाइम्स आएंगे, फोर एट ज़ा thirty two, three carry four sixteen, seventeen eighteen nineteen, क्या बच गया एट, ठीक है थ्री, थर्टी एट बच गया, ठीक है। पॉइंट लगाएंगे थर्टी एट, टू नहीं ट्वेंटी एट बचेगा, थर्टी एट नहीं बचेगा, ट्वेंटी एट बचेगा, ठीक है। फिर जीरो बढ़ा देंगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, फोर टाइम्स फाइव टाइम्स सिक्स टाइम्स होते हैं, सिक्स टाइम्स आएंगे आप, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, फोर कैरी ट्वेंटी फोर ट्वेंटी एट, लगभग, हाँ लगभग फोर पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो फोर पॉइंट सिक्स एम्पियर जब हम दोनों को सीरीज में यूज करेंगे तो कितना करंट विड्रॉ करेंगे, फोर पॉइंट सिक्स एम्पियर, ठीक है। पैरेलल में करेंगे तब, तो जब हम दोनों कॉइल्स को पैरेलल में कनेक्ट करेंगे तो पैरेलल में जो टोटल रेजिस्टेंस आता है वो कैसे आएगा, one upon R A plus one upon R B से आएगा, तो कितना हो जाएगा one by twenty four plus one by twenty four, twenty four LCM आ जाएगा one plus one two by twenty four, तो वन बाय are कितना हो जाएगा, कट्टे काटेंगे तो ये वन बाय ट्वेल्व, तो आर कितना हो जाएगा, रेसिप्रोकल करेंगे तो ट्वेल्व ओम आएगा, आर ट्वेल्व ओम आएगा, ठीक है। तो आर अगर ट्वेल्व ओम है तो अब कितना करंट विड्रॉ होगा, तो V is equals to I R. Parallel में कितना डिस्टेंस हो गया टोटल, बारह ओम हो गया, तो टोटल करंट कितना विड्रॉ करेंगे, बैटरी अभी भी वही है, ठीक है। करते हैं सॉल्व, तो डिवाइड करते हैं इसको, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व एट ज़ा नाइन्टी सिक्स, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, एटीन पॉइंट थ्री थ्री आएगा, एटीन पॉइंट थ्री थ्री आएगा, eighteen point three ampere. One decimal place is enough, बहुत ज्यादा जाना है तो टू डेसिमल प्लेस जाओ। तो अगर हम कॉइल्स को सेपरेटली यूज करेंगे तो नाइन पॉइंट वन एम्पियर का करंट विड्रॉ करेगा, सीरीज में यूज करेंगे तो फोर पॉइंट सिक्स एम्पियर का, और पैरेलल में यूज करेंगे तो पैरेलल में यूज करेंगे तो कितना होगा, पैरेलल में यूज करेंगे तो एटीन पॉइंट थ्री एम्पियर। सबसे ज्यादा करंट कब विड्रॉ करेगा, जब हम उनको पैरेलल में कनेक्ट करेंगे कॉइल्स को। देखिए पैरेलल वाला केस ऐसा होता है कि वो मिनिमम रेजिस्टेंस का केस होता है। अगर आपको रेजिस्टेंस कम करना है, बहुत सारे रेजिस्टेंस आपके पास है और आपको करना है कि उन रेजिस्टेंस को मिला करके मैं मिनिमम रेजिस्टेंस बनाऊं, तो आप उनको पैरेलल में कनेक्ट कर दो। अगर आपके पास ढेर सारा रेजिस्टेंस दिया और कह रहा है कि इन रेजिस्टेंस को जोड़ करके मैक्सिमम वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस निकालो, तो आप उनको सीरीज में जोड़ दो, ठीक है। कम करना है रेजिस्टेंस तो पैरेलल कर दो उनको, ज्यादा करना है रेजिस्टेंस तो सीरीज कर दो। <coughs> सॉरी, नोट डाउन कर लीजिए पॉज करके, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगले क्वेश्चन की तरफ। A piece of wire of resistance R is cut into five equal parts. एक वायर है जिसकी resistance R है, उसको फाइव इक्वल पार्ट्स में हम क्या कर रहे हैं, काट रहे हैं। तो यहां पर देखिए एक मेरी वायर है, ये ये मेरी वायर है, ठीक है। इसको हम लोग फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करें, एक, दो, तीन, चार और पांच। हमने इसको फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। तो अगर इस वायर की लेंथ एल थी तो फाइव इक्वल पार्ट्स में कर रहे हैं, तो हर लेंथ का लेंथ, हर वायर का जो हर पीस का लेंथ है वो कितना हो जाएगा, L by five, L by five, L by five, L by five और एल बाई फाइव। जो भी वायर की लेंथ है वो कितना हो जाएगा, एल बाई फाइव हो जाएगा। आ रही बात समझ में? भैया देखो, अगर तीन हिस्से करते हो तो one by three, one by three, one by three हो जाता है ना, तो पांच हिस्से करोगे तो क्या होगा, फाइव से डिवाइड कर दो, एक हिस्सा किसके बराबर होगा, फाइव से डिवाइड कर दो, एल बाई फाइव के बराबर होगा। तो कह रहा है कि हमारे पास एक वायर है जिसका resistance आर है, उसको फाइव इक्वल पार्ट्स हमने डिवाइड कर दिया, कर दिया divide. These parts are then connected in parallel, in parts को हमने पैरेलल में कनेक्ट कर दिया। हम मान लेते हैं हर एक पीस को एक छोटा सा resistance मान लेते हैं, हर एक पीस को एक छोटा सा resistance मान लेते हैं। तो इनको हमने क्या कर दिया, पैरेलल में कनेक्ट कर दिया, हमने इनको पैरेलल में कनेक्ट कर दिया। तो अब हमें एक नया resistance मिला आर डैश। हमें इनको पैरेलल में कनेक्ट करके क्या मिला, एक नया resistance मिला आर डैश। तो हमें रेशियो निकालना है, जो टोटल वायर का resistance था पहले आर, उसका रेशियो किससे निकालना है, जो हमने पार्ट्स हैं उनको जब पैरेलल में कनेक्ट कर दिया तो जो टोटल resistance आया उसके साथ हमें रेशियो निकालना है। तो अगर मान लेते हैं वायर का resistance आर था तो आर किसके इक्वल होगा, रो एल बाई ए के इक्वल होगा। मान लेते हैं लेंथ एल थी उसकी, मटेरियल मान लेते हैं जो था उसकी रेजिस्टिविटी रो थी, वायर का क्रॉस सेक्शन एरिया ए था, तो resistance क्या होगा, रो एल बाई ए। अब जो पार्ट्स हैं, जो हर एक पीस है, जो हर एक पीस है उसका resistance क्या होगा, इसको स्मॉल आर से डिनोट करते हैं अभी के लिए फिलहाल। जो हर एक पीस का resistance क्या होगा, स्मॉल आर कितना होगा हर एक पीस का resistance. देखो जब आप वायर को पीसेस में डिवाइड करोगे तो अगर लोहे की तार है तो लोहे की तार को अगर आप पीसेस में डिवाइड करोगे तो पीसेस में डिवाइड करने के बाद जो वायर मिलेगी आपको वो लोहे की होगी, मटेरियल सेम होगा, तो जो वायर के जो पीसेस हैं उनकी भी रेजिस्टिविटी रो होगी, लेंथ आपका एल बाई फाइव हो जाएगा और क्रॉस सेक्शन एरिया भी सेम रहेगा। देखो भाई, अगर मैं मान लेते हैं मेरी ये वायर थी, मेरी ये वायर थी, मैंने इसको बीच से दो हाफ्स में डिवाइड कर दिया तो ये दो हाफ्स में बढ़ गए, एक हाफ ये हो गया, एक हाफ ये हो गया। तो क्या इनकी क्रॉस सेक्शन एरिया बदली क्या? क्या क्रॉस सेक्शन एरिया बदली क्या? क्रॉस सेक्शन एरिया पे कोई फर्क पड़ा नहीं, तो क्रॉस सेक्शन एरिया ए रहेगी, वो कोई वो चेंज नहीं होने वाली है, क्रॉस सेक्शन एरिया चेंज नहीं होने वाली है। तो यहां से नया resistance जो आएगा हर एक पीस का वो कितना आएगा, एल बाई फाइव था तो फाइव नीचे आ गया, ठीक है, ये हो गया रो एल बाई फाइव ए। आ रही बात समझ में? तो अब यहां से अगर आप देखोगे तो यहां से अब हमने क्या करा है, इन सभी को पैरेलल में कनेक्ट कर दिया। कैसे कनेक्ट कर दिया है? पैरेलल में कनेक्ट कर दिया। तो जब हम पैरेलल में कनेक्ट करेंगे तो जो नेट resistance आएगा पैरेलल का आर डैश, वो किसके इक्वल आएगा? One by R plus one by R plus one by R plus one by R plus one by R, ठीक है। तो एलसीएम क्या हो जाएगा? आर हो जाएगा one plus one plus one plus one plus one, तो ये आ जाएगा फाइव बाई आर. तो जो वन बाई आर डैश आएगा आपका वो आएगा five by R, that means R dash will be equals to R by five, R by five आएगा, ठीक है। आर डैश आ गया हमारा। तो अब रेशियो हमसे पूछ रहा है, रेशियो निकालो, किसका रेशियो निकालो? आर बाई आर डैश का। तो आर क्या है? रो एल बाई ए है। आर डैश क्या है? आर बाई फाइव, ठीक है। अच्छा ये फाइव ऊपर चला जाएगा तो जाएगा five rho L by A upon R. ये फाइव नीचे था, आर बाई फाइव था, वो ऊपर चला गया। और आर की वैल्यू हमारे पास क्या है? रो एल बाई फाइव है। पुट करते हैं यहां पर आर की वैल्यू को, रो एल बाई फाइव है। अब आप देखोगे रो से रो कैंसिल आउट हो जाएगा, एल से एल कैंसिल आउट हो जाएगा, ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या बचेगा? Five upon one by five. तो five upon one by five बच रहा है हमारे पास, five upon one by five, ऊपर कुछ नहीं बचा तो वन, वन बाय फाइव। तो अब यहां पर देखो five upon one by five बचा तो ये फाइव ऊपर चला जाएगा और मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आ जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई वन। तो रेशियो क्या आ रहा है? Twenty five is to one आ रहा है ना। क्या ऐसा ऑप्शन है आपके पास या कहीं आपको दिख रहा है ट्वेंटी फाइव? तो देखिए ट्वेंटी फाइव हमारा डी ऑप्शन है, तो D option is the correct option. इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व करना था, ठीक है। तो इस तरीके से हमने सारे क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया जो भी NCERT में था, NCERT का एग्जांपल या एक्सरसाइज में था। इंटेक्स्ट वाला आपका होमवर्क है, उसको करिए सॉल्व, डाउट है पूछिए। इस जो भी न्यूमेरिकल सेशन आज मैंने लिया इसमें अगर कोई डाउट है तो वो भी मेरे से पूछिए, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जरूर उसका डाउट जो है वो क्लियर कर दूंगा। लिख लीजिए इसको। तो आई होप आपको आज की वीडियो समझ में आई होगी। हमारी वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिए, ठीक है। Thank you.